Good morning my dear friends, time हो चुका है करंट की क्लास का। संडे के सुबह के आठ बजे हैं, शार्प आठ बजे मैं हाजिर हूं अपने साथ करंट अफेयर लेके। याद रखिएगा इस सेशन में हम डिस्कशन करने वाले हैं कंप्लीट वीक के बारे में, पूरे वीक में जो भी इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुए हैं उनके बारे में आज की इस क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं। याद रखिए विस्तार से चर्चा नहीं करेंगे, टॉप हेडलाइंस पे डिस्कशन करने वाले हैं, ठीक है। तो उससे पहले मैं अपने बारे में बताना चाहूंगी। मैं हूं Reena Mehla. दोस्तों मेरी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है कंप्यूटर एप्लीकेशन में, ठीक है। उसके अलावा याद रखिए टीचिंग एक्सपीरियंस की बात करते हैं तो पाँच साल से ज्यादा का टीचिंग एक्सपीरियंस है। उसके अलावा पांच हजार से ज्यादा स्टूडेंट मुझसे गाइडेंस ले चुके हैं, ठीक है। इतना सा बात मुझे अपने बारे में बताना था, ठीक है। बात करते हैं हेडलाइंस की, जिसके बारे में हम ऑलरेडी डिस्कशन कर चुके हैं। कुछ इवेंट्स नए हैं, कुछ कुछ के बारे में हम डिटेल से चर्चा कर चुके हैं, ठीक है। सो सबसे पहली न्यूज के बारे में हम पढ़ते हैं। अभी रिसेंटली, ठीक है, तो रिसेंटली स्टेट ओलंपिक्स और बेसिकली क्या हुआ है, लॉन्च किए गए हैं। याद रखिएगा छत्तीसगढ़ के अंदर, ठीक है। सो छत्तीसगढ़ की हम बात कर रहे हैं, छत्तीसगढ़ में स्टेट ओलंपिक्स, ठीक है। सो छत्तीसगढ़ ओलंपिक्स का इनॉग्रेशन हुआ है चीफ मिनिस्टर भूपेश बघेल के द्वारा छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले के अंदर। याद रखिएगा स्टेट ओलंपिक्स का आयोजन किया जा रहा है, जिसका inauguration chief minister Bhupesh Baghel के द्वारा किया गया है, ठीक है। उसके अलावा याद रखिएगा स्टेडियम की बात करते हैं तो यहाँ पे बलबीर सिंह जुनेजा, ठीक है। सो बलबीर सिंह जुनेजा इंडोर स्टेडियम है ये। यहाँ से हमारा सवाल ये भी बनता है कि बलबीर सिंह जुनेजा इंडोर स्टेडियम कहाँ पे है, तो याद रखिएगा रायपुर के अंदर है, झारखंड के अंदर है। सो, यहाँ पे इस स्टेडियम के अंदर छत्तीसगढ़ के जो ओलंपिक्स है उनका इनॉग्रेशन किया गया है, अनावरण किया गया है, ठीक है। सो याद रखिएगा बलबीर सिंह जुनेजा इंडोर स्टेडियम में इनॉग्रेशन किया गया है छत्तीसगढ़ ओलंपिक्स का, याद रखिए सीएम भूपेश बघेल के द्वारा, ठीक है। उसके अलावा याद रखिएगा यहाँ पे जो लोकल गेम्स होते हैं वो भी स्टेट ओलंपिक के अंदर शामिल होंगे, जैसे गिल्ली डंडा, लंगड़ी रेस, कबड्डी, खो खो के अलावा यहाँ पे संखाली, पिट्ठुल जैसे गेम भी शामिल होंगे स्टेट ओलंपिक्स के अंदर, ठीक है। सो इतनी सी इंफॉर्मेशन हमें इसके बारे में पता होनी चाहिए। अगली न्यूज है हमारी एयरफोर्स से, ठीक है। सो याद रखिएगा कि गवर्नमेंट ने अप्रूवल दे दिया है एक नए वेपन सिस्टम, जो इंडियन एयरफोर्स के अंदर एक नई ब्रांच होगी जिसका नाम होगा वेपन सिस्टम्स ब्रांच, ठीक है। सो यहाँ पे एयरफोर्स डे के दिन इसका अनावरण हुआ है, चंडीगढ़ के अंदर एयरफोर्स डे मनाया गया है। याद रखिएगा इससे भारत की जो वॉर फाइटिंग कैपेबिलिटीज हैं, ठीक है, सो वॉर फाइटिंग कैपेबिलिटीज हैं, इनके अंदर भी एनहांसमेंट होगा, ठीक है। सो भारत के युद्ध लड़ने की क्षमता बढ़ाने के लिए इंडियन एयरफोर्स डे के दिन एक special separate weapon system branch का इनॉग्रेशन किया गया है। याद रखिए इस बार का आयोजन चंडीगढ़ के अंदर किया गया था, ठीक है। सो अगली न्यूज पे आते हैं। अगली न्यूज है यहाँ पे हमारे दिग्गज नेता, उत्तर प्रदेश के दिग्गज नेता मुलायम सिंह का देहांत हो गया है। 82 इयर्स ओल्ड थे। याद रखिएगा एक लंबी बीमारी के चलते अगर हम बात करते हैं 2012 से यहाँ पे मुलायम सिंह जी कैंसर से जूझ रहे थे। अभी वेरियस एलिमेंट की वजह से गुड़गांव के मेदांता हॉस्पिटल में उनका निधन हो गया है, ठीक है। सो अगर हम उनकी बात करते हैं, वो एक 28 साल की उम्र में पहली बार एमएलए बने थे। उसके अलावा वो सात बार लोकसभा सांसद रहे हैं। याद रखिए 2019 में मैनपुरी में अभी भी सांसद रहे थे। तीन बार उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर रहे हैं मुलायम सिंह, जिनका हाल ही में देहांत हो गया, ठीक है। अगली न्यूज है यहाँ पे डॉक्टर अखिलेश गुप्ता, ठीक है। सो डॉक्टर अखिलेश गुप्ता जो है सर्ब के चेयरपर्सन होंगे, ठीक है। सो याद रखिएगा, सॉरी सेक्रेटरी होंगे। तो याद रखिएगा सर्ब के एडिशनल चार्जेस किसको दिए गए हैं? डॉक्टर अखिलेश गुप्ता को दिए गए हैं। याद रखिएगा एडिशनल पदभार यहाँ पे डॉक्टर अखिलेश गुप्ता संभालने वाले हैं, जो रिप्लेस करेंगे डॉक्टर संदीप वर्मा को। डॉक्टर संदीप वर्मा को। सर्ब की बात करते हैं, science and research engineering board जो है, याद रखिएगा department of science and technology यानी डीएसटी के अंडर काम करता है, जिसके एडिशनल पदभार या एडिशनल चार्ज किसको दिया गया है? डॉक्टर अखिलेश गुप्ता को, ठीक है, डॉक्टर अखिलेश गुप्ता को, ठीक है। इतनी सी चीजें समझनी है। अगली न्यूज है हमारी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से। सो याद रखिएगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक कॉन्सेप्ट नोट जारी किया है, किसके लिए? डिजिटल करेंसी के लिए, ठीक है, किसके लिए? डिजिटल करेंसी के लिए यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट नोट जारी किया गया है, ठीक है। सो याद रखिएगा डिजिटल करेंसी का जिक्र फाइनेंस मिनिस्टर श्रीमती निर्मला सीतारमन जी ने हमारे बजट सेशन में भी किया था, ठीक है। सो 2022-23 के बजट में भी डिस्कशन किया गया था डिजिटल करेंसी के बारे में। तो भारत पायलट मोड पे डिजिटल करेंसी भारत के अंदर लाने वाला है, ठीक है, जिसके लिए आरबीआई ने क्या किया है, एक कॉन्सेप्ट नोट जारी किया है, ठीक है। इतनी सी चीजें यहाँ पे समझनी है। इस कॉन्सेप्ट नोट में बताया जाएगा कि डिजिटल करेंसी के क्या-क्या प्रोज होंगे, क्या-क्या कॉन्स होंगे, क्या-क्या फायदे हैं, क्या-क्या नुकसान है, किस प्रकार से काम करेगा, ये सारी जानकारी यहाँ पे कॉन्सेप्ट नोट के माध्यम से आरबीआई के द्वारा रिलीज की गई है, ठीक है। सो इतनी सी चीजें हमें यहाँ पे पता होनी चाहिए। अगली न्यूज है डीपीआईआईटी, ठीक है। सो यहाँ पे DPIIT department for promotion of industry and Internal Trade, ठीक है। सो यहाँ पे department for promotion of industry and internal trade ने क्या किया है, एक स्कीम का इनॉग्रेशन किया है, एक स्कीम जो है लॉन्च की है। स्कीम का नाम है credit guarantee scheme for startup, ठीक है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, भारत सरकार लगातार भारत के अंदर स्टार्टअप कल्चर को प्रमोट करना चाहती है, एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देना चाहती है, जिसके लिए सरकार लगातार वेरियस स्कीम लॉन्च कर रही है। देखो, स्टार्टअप एंटरप्रेन्योर्स के लिए क्या चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है पैसा। भारत सरकार यहाँ पे कोलेटरल फ्री लोन लोगों को प्रोवाइड कर रहा है ताकि भारत के अंदर ये जो स्टार्टअप कल्चर है ये क्या हो, प्रमोट किया जा सके, ठीक है। तो याद रखिएगा, डीपीआईटी ने एक नई स्कीम दी है, स्कीम का नाम है credit guarantee scheme for startup, ठीक है। सो इतनी सी चीजें समझिए, यहाँ पे ये कोलेटरल फ्री लोन लोगों को प्रोवाइड करेंगे। क्यों प्रोवाइड करेंगे? क्योंकि भारत के अंदर स्टार्टअप कल्चर को प्रमोट करना है, भारत के लोगों के अंदर जागरूकता लेके आनी है स्टार्टअप के लिए, क्योंकि भारत में अपार संभावनाएं हैं छोटे उद्योगों के लिए, जिसके लिए भारत सरकार ऑलरेडी कह चुकी है कि भारत को अगर आत्मनिर्भर बनना है तो अपने इन छोटे उद्योगों पे ध्यान देना होगा, फोकस करना होगा, इनको आगे लाना होगा, प्रमोट करना होगा, जिसके लिए सरकार लगातार कई सारी स्कीम लेके आई है, ठीक है। सो अगली न्यूज है हमारी यहाँ पे, याद रखिएगा, आ, अभी एक निधन हुआ है पद्मश्री विजेता अगर हम बात करें तो यहाँ पे नागा राइटर, ठीक है। सो नागा राइटर थी जिनका नाम था, याद रखिएगा, डॉक्टर तेमसुला ओ, ठीक है। डॉक्टर तेमसुला ओ नॉर्थ ईस्ट की थी, नागालैंड की थी। इनका हाल फिलहाल में निधन हो गया है। नागा राइटर है, पद्मश्री अवार्ड से नवाजी गई है। उसके अलावा नॉर्थ ईस्टर्न हिल यूनिवर्सिटी के अंदर ये लगातार अपनी सेवाएं देती रही हैं, ठीक है। सो यहाँ पे एक रिनाउंड ऑथर, एक रिनाउंड टीचर का निधन हुआ है हाल फिलहाल में। नाम याद रखिए डॉक्टर तेमसुला ओ, ठीक है। डॉक्टर तेमसुला ओ नागालैंड के अंदर यहाँ पे इनका निधन हो गया है, ठीक है। उसके अलावा राइटर के साथ साथ, टीचर के साथ साथ ये Nagaland state commission for board के अंदर भी अपनी सेवाएं दे चुकी हैं, चेयरपर्सन रह चुकी थी, ठीक है। सो याद रखिए हाल फिलहाल में डॉक्टर तेमसुला ओ का निधन हो गया है 80 साल की उम्र के अंदर, ठीक है। सो अगली जो न्यूज है वो है हमारी एनवायरमेंट से रिलेटेड। याद रखिएगा कूनो नेशनल पार्क मध्य प्रदेश के अंदर हाल फिलहाल में प्रोजेक्ट चीता के तहत यहाँ पे चीते इंट्रोड्यूस किए गए थे, ठीक है। इतनी सी कहानी सभी को पता है। अब क्या किया गया है, अब इन चीतों को मॉनिटर करने के लिए टास्क फोर्स का निर्माण किया गया है। टास्क फोर्स का निर्माण किया गया है। कितने सदस्य हैं? 9 सदस्य हैं।
इस टास्क फोर्स के अंदर नौ सदस्य हैं, नौ मेंबर है। काम क्या होगा? काम होगा मॉनिटरिंग का। यहाँ पे चेक किया जाएगा, मॉनिटर किया जाएगा कि ये जो चीते हमने कूनो नेशनल पार्क के अंदर छोड़े हैं वो किस प्रकार से सरवाइव कर रहे हैं, एडेप्ट कर पाए हैं कि नहीं इस हैबिटाट को, किस प्रकार से इनकी हंटिंग कैपेबिलिटीज हैं, किस प्रकार से सरवाइव कर रहे हैं, ओवरऑल इनका हेल्थ कैसा है। सो कंप्लीट मॉनिटरिंग की जाएगी इस टास्क फोर्स के द्वारा, ठीक है। सो इस टास्क फोर्स के तहत दो सब कमेटी का भी निर्माण किया जाएगा जिसका काम रहेगा complete monitoring of the cheetahs, ठीक है। सो याद रखिएगा, चीते की कंप्लीट मॉनिटरिंग के लिए टास्क फोर्स का निर्माण किया गया है। और कहां पे लाए गए हैं? कूनो नेशनल पार्क के अंदर चीते लाए गए हैं। कूनो नेशनल पार्क कहां पे है? मध्य प्रदेश के अंदर है, ठीक है। सो अगली न्यूज की ओर आगे बढ़ते हैं। अगली न्यूज है यहाँ पे महाराष्ट्र की राजनीति से। महाराष्ट्र की राजनीति में हुआ क्या है? शिवसेना दो भागों में डिवाइड हो गई। एक भाग गया यहाँ पे एकनाथ शिंदे के पास, दूसरा भाग गया उद्धव ठाकरे के पास, ठीक है। सो याद रखिए, एकनाथ शिंदे के पास जो शिवसेना का भाग गया उसको हम कहते हैं बाला साहब की शिवसेना, ठीक है। सो यानी कि बाला साहब जी की जो शिवसेना है नाम दिया गया है। उसके अलावा उद्धव ठाकरे शिवसेना जो नाम दिया गया है शिवसेना का वो था उद्धव ठाकरे खेमे का, ठीक है। सो यहाँ पे इनके सिंबल्स भी डिवाइड हो गए हैं। उद्धव ठाकरे जी को जो सिंबल मिला है वो है मशाल का, और उसके अलावा यहाँ पे ढाल तलवार सिंबल मिला है एकनाथ एकनाथ शिंदे गुट को, ठीक है। इतनी सी न्यूज याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। आगे है हमारी इकोनॉमी की न्यूज। इकोनॉमी की न्यूज ये है कि ग्रॉस डायरेक्ट टैक्स रेवेन्यू, जो ग्रॉस डायरेक्ट टैक्स प्राप्त होता है, ठीक है, जो डायरेक्टली हम पे करते हैं। उदाहरण के लिए उदाहरण के लिए जो डायरेक्टली पे किया जाता है टैक्स है, जैसे हमारा इनकम के ऊपर जो टैक्स लगता है, ठीक है, डायरेक्टली हमारे ऊपर टैक्स लगेगा और हम क्या करेंगे, पे कर देंगे, ठीक है। सो डायरेक्ट टैक्स की बात हो रही है। डायरेक्ट टैक्स का जो कलेक्शन है वो 24% बढ़ गया है। कितना परसेंट? 24% बढ़ गया है। याद रखिएगा, फाइन इस करंट फाइनेंशियल ईयर के अंदर भारत को एक लार्ज रेवेन्यू प्राप्त हुआ है। किससे? Gross direct tax revenue collection से, ठीक है। सो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे अगली न्यूज क्या है हमारी, क्रिकेट से न्यूज है। याद रखिएगा यहाँ पे ICC player of the month, ठीक है। सो भारत की जो विमेंस टीम की कैप्टन है हरमनप्रीत कौर, ठीक है। हरमनप्रीत कौर जो है ये है ICC player of the month. याद रखिएगा, इंग्लैंड में विजेता रही भारत की टीम की कैप्टन है हरमनप्रीत कौर। उसके अलावा मेल वर्ग की अगर हम बात करते हैं, मेंस क्रिकेट टीम की अगर हम बात करते हैं, तो पाकिस्तान के जो प्लेयर हैं मोहम्मद रिजवान, ठीक है। सो मोहम्मद रिजवान यहाँ पे प्लेयर ऑफ द मंथ रहे हैं, ICC player of the month सितंबर के लिए पाकिस्तान के मोहम्मद रिजवान और भारत की हरमनप्रीत कौर, ठीक है। सो अगली न्यूज की ओर आगे बढ़ते हैं। देखो, अस्ताना ओपन के अंदर नब्बेवीं जीत दर्ज की है यहाँ पे टेनिस के प्रसिद्ध खिलाड़ी नोवाक जोकोविच ने, ठीक है। सो नोवाक जोकोविच ने जीत लिया है एटीपी का अस्ताना ओपन टूर्नामेंट, ठीक है। सो अस्ताना ओपन टूर्नामेंट के विजेता रहे हैं नोवाक जोकोविच। अगली न्यूज क्या है? अगली न्यूज है यहाँ पे आ, याद रखिएगा अमित शाह जी हमारे होम मिनिस्टर साहब ने क्या किया है, बिहार के अंदर एक स्टैचू का इनॉग्रेशन किया है। स्टैचू किसका था? लोकनायक जयप्रकाश, लोकनायक जयप्रकाश नारायण जी का एक स्टैचू का इनॉग्रेशन किया गया हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह जी के द्वारा बिहार के सारण जिले के अंदर, ठीक है, बिहार के सारण जिले के अंदर। अगर हम बात कर रहे हैं लोकनायक जयप्रकाश जी की, जिनको लोकनायक के नाम से भी जाना जाता था, जेबी के नाम से भी उनको जाना जाता था, भारत के स्वतंत्रता संग्राम के अंदर एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया गया था जेपी नारायण जी के द्वारा। क्या था याद रखिए, क्विट इंडिया मूवमेंट में, सर्वोदय मूवमेंट के समय पे, जेपी मूवमेंट के समय पे इन्होंने एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया इंडियन इंडिपेंडेंस में। 1999 में इन्हें भारत रत्न से नवाजा गया, ठीक है। सो याद रखिए जिनका हाल फिलहाल में स्टैचू का इनॉग्रेशन हुआ है बिहार के सारण जिले के अंदर हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह जी के द्वारा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगली न्यूज है बिलियर्ड से न्यूज है, याद रखिएगा भारत के पंकज आडवाणी ने जीत लिया है वर्ल्ड बिलियर्ड बिलियर्ड्स टाइटल, ठीक है। वर्ल्ड बिलियर्ड्स टाइटल जो है किसको मिला है? पंकज आडवाणी को मिला है, ठीक है। याद रखिएगा लगातार इनका ट्वेंटी फिफ्थ गोल्ड मेडल है, तो याद रखिएगा IBSF IBSF world billiards championship जो कुआलालंपुर के अंदर आयोजित की गई थी, जिसके विजेता रहे हैं यहाँ पे पंकज आडवाणी, ठीक है। सो पंकज आडवाणी। अगली न्यूज क्या है? अगली न्यूज है हमारी मध्य प्रदेश से। मध्य प्रदेश के उज्जैन के अंदर जो महाकाल महाकालेश्वर मंदिर है, उस मंदिर के प्रीमिसेस को बढ़ाया गया है और साथ में एक कॉरिडोर का भी इनॉग्रेशन किया गया प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा, ठीक है। सो याद रखिएगा प्रधानमंत्री मोदी जी ने महाकाल लोक का इनॉग्रेशन किया है, साथ में यहाँ पे एक बेसिकली हम कहेंगे कि यहाँ पे जो मंदिर के प्रेमिसेस हैं उसको भी बढ़ाया गया है, एरिया बढ़ाया गया है, रुद्रसागर लेक को यहाँ पे बनाया गया है। भारत सरकार लगातार प्रयास कर रही है टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए, ठीक है। अगली न्यूज की ओर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखो गुजरात में चुनाव होने वाले हैं। चुनाव से पहले प्रधानमंत्री मोदी जी ने भारत को एक तोहफा दिया। तोहफा था कि भारत का पहला सौर ऊर्जा से चलने वाला गांव कौन सा होगा? मोधेरा गांव होगा, ठीक है। सो याद रखिएगा मोधेरा गुजरात का गांव है जो 24/7 सोलर पावर्ड विलेज होगा। तो सवाल सीधा पूछेगा कि भारत का पहला ऐसा गांव कौन सा है जो सौर ऊर्जा से चलता है 24/7, तो याद रखिएगा गुजरात का मोधेरा, ठीक है। सो गुजरात का मोधेरा जो गांव है यहाँ पे है मोधेरा सन टेम्पल। याद रखिएगा चालुक्य किंग के द्वारा इसको बनाया गया था, ठीक है। सो याद रखिएगा ये सूर्य मंदिर है, मोधेरा के अंदर है। 2014 के अंदर इस सूर्य मंदिर को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर भी शामिल किया गया था, ठीक है। सो यहाँ पे पुष्पा पुष्पावती जो नदी है उसके किनारे पे ये मंदिर अवस्थित है, ये जो गांव है ये बना हुआ है, ठीक है। सो इतनी सी कहानी समझनी है। आगे बढ़ते हैं, अगली न्यूज है हमारी यहाँ पे। देखो जेट एक्सरसाइज, ठीक है, याद रखना एक जॉइंट एंटी टेरर एक्सरसाइज का बेसिकली क्या है, कंडक्शन किया गया है, की गई है कहाँ पे, भारत के गुड़गांव के अंदर। मानेसर की अगर हम बात करते हैं, हरियाणा का जो जिला है गुरुग्राम, जिसको आज के समय पे हम जानते हैं, गुरुग्राम में मानेसर में एक multinational joint anti terror exercise host की गई है भारत के द्वारा, जिसमें पाकिस्तान शामिल होने वाला है, ठीक है। सो याद रखिएगा ये एससीओ की जो रैट्स है, ठीक है, एससीओ की एक परमानेंट बॉडी है जिसको हम रैट्स के नाम से भी जानते हैं, फुल फॉर्म है रीजनल एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर। ये इसकी जो एक्सरसाइज है वो गुरुग्राम के आ, मानेसर के अंदर हुई है, ठीक है। सो यहाँ पे इस एक्सरसाइज का उद्देश्य क्या है, इस एक्सरसाइज का उद्देश्य है कि जो एससीओ के सदस्य राष्ट्र हैं वो किस प्रकार से टेररिज्म से एफिशिएंट तरीके से लड़ सकते हैं, इंसर्जेंसी से, किसी भी प्रकार के उपद्रव से आ, आ, जो मेंबर कंट्रीज हैं वो आप वो लड़ सकते हैं, ठीक है। सो एफिशिएंट तरीके से, बेहतरीन तरीके से टेररिज्म से निपटने के लिए यहाँ पे रैट्स को बनाया गया है। रैट्स यानी रीजनल एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर, ये एससीओ की शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की परमानेंट बॉडी है जिसका हेडक्वार्टर है ताशकंद उज़्बेकिस्तान के अंदर, ठीक है। सो ताशकंद उज़्बेकिस्तान के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। काम क्या है, एससीओ के मेंबर कंट्रीज एक दूसरे के सहयोग के साथ, कोऑपरेशन के साथ किस प्रकार से एफिशिएंट तरीके से टेररिज्म से लड़ सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगली न्यूज है बेसिकली यहाँ पे किससे संबंधित, सीजीआई से संबंधित। भारत के 50वें CJI chief justice of India कौन बनेंगे, याद रखिएगा इस समय पे 49th chief justice of India है उदय उमेश ललित। उदय उमेश ललित जो है 49th chief justice of India है, जिनका कार्यकाल 8 नवंबर को खत्म होने वाला है। इन्होंने अपने इनके जो सक्सेसर रहने वाले हैं वो है डी वाई चंद्रचूड़, ठीक है। सो भारत के 50वें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन होंगे, भारत के 50वें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे डी वाई चंद्रचूड़, ठीक है। सो याद रखिएगा कि ये 2000 नवंबर 2024 तक इनका कार्यकाल रहने वाला है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है जो संविधान के आर्टिकल 124 क्लॉज 2 में मेंशन किया गया है कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और अन्य सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट जज मिलके सीजीआई को अपॉइंट करेंगे, ठीक है। सो याद रखिएगा कि यहाँ पे आर्टिकल 124 के अंदर मेंशन किया गया है किस प्रकार से अपॉइंटमेंट होगा। तो यहाँ पे 1993 का जो आ, केस था उसमें जो प्रोसीजर डिसाइड किया गया है उसके माध्यम से बेसिकली चुनाव होगा सीजीआई का, ठीक है। अगली न्यूज की ओर आगे बढ़ते हैं। अगली न्यूज है बेसिकली यहाँ पे गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है tele mental health assistant networking across state, ठीक है। सो यहाँ पे वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे के दिन यहाँ पे टेली, जिसको हम कहते हैं टेली मानस इनिशिएटिव, ठीक है। सो टेली मानस इनिशिएटिव क्या है, 24/7 टेली मेंटल हेल्थ सर्विस है ये, ठीक है। सो टेलीफोन के माध्यम से मेंटल हेल्थ सर्विस 24 घंटे सातों दिन प्रोवाइड की जाएगी, ठीक है। सो यहाँ पे भारत के राज्यों के अंदर tele mental health service provide की जाएगी, ठीक है। अगली न्यूज है यहाँ पे याद रखिएगा कि वेल्सपन कॉर्पोरेशन लिमिटेड ने डेवलप किया है world's first guideline for transportation of hydrogen gas, ठीक है। सो दुनिया की पहली गाइडलाइन जारी की है किसके लिए, हाइड्रोजन गैस के ट्रांसपोर्टेशन के लिए, ठीक है। सो याद रखिए वेल्सपन कॉर्पोरेशन लिमिटेड ने क्या किया है, पहली दुनिया की पहली गाइडलाइन जारी की है किसके लिए, हाइड्रोजन गैस के ट्रांसपोर्टेशन के लिए। अगली न्यूज है बेसिकली यहाँ पे प्रधानमंत्री मोदी जी ने एड्रेस किया है second United Nation World Geospatial International Congress को, ठीक है। सो याद रखिएगा हैदराबाद के अंदर इस United Nation World Geospatial International Congress को एड्रेस किया है किसके द्वारा, प्रधानमंत्री मोदी जी ने इसको एड्रेस किया है, ठीक है। सो थीम क्या रहा है इस कांग्रेस का, इंटरनेशनल कांग्रेस की दूसरी बैठक थी, याद रखिएगा। इसका थीम क्या रहा है 2022 के अंदर, geo enabling the global village, no one should be left behind, ठीक है। सो याद रखिएगा no no one should be left behind is the theme of United Nation World Geospatial International Congress की थीम रही है 2022 की, ठीक है। अगली न्यूज यूनेस्को से है। यूनेस्को ने क्या किया है, 50 एक्सक्लूसिव और आइकनिक इंडियन हेरिटेज टेक्सटाइल की एक लिस्ट जारी की है। यहाँ पे इन 50 जो टेक्सटाइल हैंडीक्राफ्ट्स है इनको प्रमोट करने के लिए, इनको बेसिकली इनको आगे बढ़ाने के लिए यहाँ पे 50 जो हमारे हैंडीक्राफ्ट्स हैं, जो important culturally important textile heritage textile है हमारे पास, हैंडीक्राफ्ट टेक्सटाइल का प्रकार है बेसिकली, इनको क्या किया है, लिस्ट किया गया है यूनेस्को के द्वारा, ठीक है। सो यहाँ पे अपनी इस धरोहर को, अपनी हिस्टोरिकल हमारा एक हैंडीक्राफ्ट है, इसको सहेजने के लिए यहाँ पे यूनेस्को के द्वारा 50 एक्सक्लूसिव और आइकॉनिक इंडियन हेरिटेज टेक्सटाइल की एक लिस्ट बनाई गई है, ठीक है। सो आगे बढ़ते हैं। अगली न्यूज है यहाँ पे बेसिकली एक रिपोर्ट है, रिपोर्ट का नाम है global girl hood report 2021 girls rights in crisis. इस रिपोर्ट में क्या कहा गया है, इस रिपोर्ट में कहा गया है कि लगभग हर दिन, ठीक है, हर दिन 60 जो बच्चियां हैं, गर्ल्स हैं साउथ एशिया के अंदर, हर दिन मारी जाती। अगर ग्लोबली हम बात करते हैं, ग्लोबली पूरी दुनिया के अंदर हर दिन 60 बच्चियां मारी जाती हैं। अगर हम साउथ एशिया की बात करते हैं, हर दिन यहाँ पे 6 जो बच्चियां हैं उनकी डेथ हो जाती है, ठीक है। सो यहाँ पे international day of the girl child basically इसके दिन यहाँ पे रिपोर्ट प्रकाशित की गई, जिसने कहा, जिसके अंदर कहा गया है कि बच्चियों के अधिकार जो है अभी खतरे में है, क्राइसिस में है, जिसके चलते कहा है कि ग्लोबली 60 बच्चियां मारी जाती हैं हर दिन, ठीक है, दुखद आंकड़ा है। सो आगे बढ़ते हैं, अगली न्यूज किससे हमारी बेसिकली बैंकिंग से रिलेटेड है। तो यहाँ पे सेवा विकास कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड, ठीक है, सो सेवा विकास कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड का कैंसिल रद्द, कैंसिल किया गया है लाइसेंस। तो यहाँ पे लाइसेंस रद्द किया गया है विका, सेवा विकास कोऑपरेटिव बैंक का, ठीक है। सो यहाँ पे आरबीआई ने क्या किया है, आरबीआई ने लाइसेंस रद्द कर दिया है, ठीक है। सो याद रखिएगा, हाल फिलहाल में आरबीआई ने विक-, सेवा विकास कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड का लाइसेंस रद्द कर दिया है, कैंसिल कर दिया है। हमारी आज की जो लास्ट न्यूज रहने वाली है वो है हमारी, अ, वर्ल्ड अर्थराइटिस डे मनाया गया था 12 अक्टूबर को। अर्थराइटिस क्या होता है, हमारे जितने जॉइंट होते हैं उन जॉइंट्स के अंदर पेन होता है, जो कनेक्टिव टिश्यूज होते हैं वो डैमेज हो जाते हैं डिसऑर्डर की वजह से। अ, हमारी जैसे एज बढ़ती है तो वहां पे अर्थराइटिस की समस्या आती है। 100 से ज्यादा अर्थराइटिस यहाँ पे देखे गए हैं। तो याद रखिएगा यहाँ पे 2022 की थीम क्या है, it is in your hand take action, it is in your hand take action, ठीक है। सो ये थी हमारे हफ्ते भर की इंपॉर्टेंट न्यूज जो है हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट। आई होप आप लोगों ने चीजों को अच्छे से रिवाइज किया होगा, क्योंकि क्लास के अंदर प्लेलिस्ट में जाइए जहां पे मंडे से सैटरडे की हमारी पूरी क्लास दी हुई है, जहां पे ये सारी न्यूज डिटेल में मैंने क्लास के अंदर डिस्कस की हुई है, ठीक है। सो आज के लिए केवल इतना ही। अपने संडे को एंजॉय कीजिए हमारे Rice Smart Edu YouTube channel के साथ। That's all from my side guys, thank you so much, all the very best for your examination.